Hello, good morning friends. In this video, we're going to see how to pay fees through School Connect app. इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा कि स्कूल कनेक्ट ऐप के थ्रू फीस पे से कैसे पे करते हैं। स्कूल कनेक्ट ऐप ओपन करने के बाद ये आपका बेसिक डैशबोर्ड है। यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे आपको आपके बच्चे का नाम दिखेगा और अगर आप नीचे देखेंगे तो आपको एक टैब दिखेगा जिसका, जिसके ऊपर लिखा है more about your child, means more about यहाँ पे कोशिका लिखा है, that's my student, my child. So यहाँ पे आपके खुद के बच्चे का नाम आएगा। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको कुछ और ऑप्शंस दिखेंगे जैसे कि pay fees, attendance, website and contact us. So यहाँ पे आपको पे फीस इस ऑप्शन को क्लिक करना है। जैसे ही आप पे फीस ऑप्शन को क्लिक करते हो आपको आपके बच्चे की रिमेनिंग फ़ीस, किस एकेडमिक की रिमेनिंग फ़ीस है वो आपको दिख जाएगी। सो, यहाँ पे twenty one thousand two hundred rupees remaining fees है। यहाँ पे आपके बच्चे के पर्सनल डिटेल्स आ जाएंगे और अगर आपने ऑलरेडी फ़ीस पे कर दी है तो व्यू रिसिप्ट इस टैब को क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको वो रिसिप्ट दिख जाएगी। फ़िलहाल यहाँ पे मैंने कोई फ़ीस पे नहीं की है इसलिए यहाँ पे किसी भी तरीके का डेटा फाउंड नहीं बोल रहा। सो मैं बैक करूँगा और यहाँ पे फ़ीस पे करूँगा। जैसे कि आप देख सकते हैं मैं पे ऑप्शन पे क्लिक कर रहा हूँ। जैसे ही पे ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ यहाँ पे पेटीएम पीजी का एक पर्टिकुलर पेज खुल जाएगा। यहाँ पे आप डिफरेंट ऑप्शन चूज़ कर सकते हो। एग्जाम्पल के तौर पे आप पेटीएम यूज़र हो तो यहाँ पे आपका मोबाइल नंबर डाल दीजिए, प्रोसीड कीजिए, वहाँ पे आपका पेटीएम का ये आ जाएगा। देन आप UPI, net banking, prepaid, debit cards, credit card सबसे पे कर सकते हो। क्रेडिट कार्ड्स के लिए और किसी भी तरीके की कार्ड के लिए आपको कुछ बैंक फ़ी चार्ज करनी पड़ेगी which will be called as convenience fee. जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो मेरी फ़ीस है twenty one thousand two hundred rupees और कन्वीनियंस फ़ीस जो दो सौ पच्चीस रुपये है यहाँ पे आपको एग्जैक्टली दिख सकता है, दिख सकता है। तो that will be bank charges. So that extra charges will be taken on the credit card and the debit cards too. But अगर आप पे करना चाहो थ्रू यूपीआई तो यहाँ पे आपको किसी भी तरीके की फ़ीस पे, पे नहीं करनी पड़ेगी या फिर कन्वीनियंस चार्ज पे नहीं करना पड़ेगा। सो, यहाँ पे आप अपना सिर्फ सिंपली मोबाइल नंबर डाल के आप अपनी फ़ीस पे कर सकते हो। जैसे कि मैं आपको यहाँ पे एक एग्जांपल दिखा रहा हूँ। यहाँ पे मैं यूपीआई डाल सकता हूँ मेरा खुद का। जैसे यूपीआई पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे मेरा वीपीएन नंबर डाल दूँगा, यहाँ पे वेरीफाई कर दूँगा और यहाँ पे मोबाइल नंबर डाल के वेरीफाई यूपीआई नंबर कर दूंगा। देन पे करने के बाद सिंपली आपको उस यूपीआई ऐप पे जाके अप्रूव करना है। Then automatically fees will get paid और फिर आपको व्यू रिसिप्ट्स में जाके आपकी खुद की रिसिप्ट्स आप देख सकते हो। आई होप आपको ये वीडियो समझ में आ गई हो। क्वेरीज़ के लिए आप स्कूल के हेल्पलाइन नंबर पे कॉल कर सकते हो, स्कूल कनेक्ट के हेल्पलाइन नंबर पे कॉल सक-, कर सकते हो। Thank you.